हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं पॉलिटी का थोड़ा बहुत पॉलिटी में हम लोग देखेंगे और देखेंगे क्या? तो प्रियम्बल। ये प्रियम्बल टॉपिक इसलिए हमने ये चूज़ किया है क्योंकि चाहे इलेवेंथ हो, ट्वेल्थ हो, टेंथ हो, नाइन्थ हो, आपने सबकी बुक्स पे अगर जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं तो पहला पेज यही चिपका हुआ होता है वहाँ पे, ठीक है। तो इसी वजह से जो है हम लोग प्रियम्बल देखेंगे, लेकिन सिर्फ यही वजह नहीं है, इसकी वजह ये है कि आप चाहे यूपीएससी के क्वेश्चंस उठाएँ, चाहे यूपीपीसीएस के क्वेश्चंस उठाएँ, चाहे अदर स्टेट पीसीएस के एग्जाम्स के क्वेश्चन उठाएँ, एसएससी के क्वेश्चन, एसएससी सीजीएल, रेलवे, प्रियम्बल से क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। प्रियम्बल कहने का मीन्स है जिसको आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, उद्देशिका, ठीक। तो आप ये पहली बार तो है नहीं कि हम लोग ये देखने जा रहे हैं, ये जो पेज है इससे सब लोग आप लोग परिचित हो गए बहुत अच्छी तरीके से, ये पेज बिल्कुल जाना पहचाना आपको लग रहा होगा। तो बस आज इसको बस बहुत अच्छे से देखना है और देखने के साथ साथ हम आप लोगों को क्या करना है, समझना भी है इसको, ठीक है। तो ये है भारत का संविधान और ये टॉपिक क्या है कि उद्देशिका, या इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, प्रियम्बल, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं और समझेंगे इस लेवल पर कि चाहे आप यूपीएससी का एग्जाम दें, चाहे यूपीपीसीएस का एग्जाम दें, चाहे अदर स्टेट पीसीएस का एग्जाम दें, वन डे वाले एग्जाम दें, प्रियम्बल से अगर जो क्वेश्चन आए तो आपका गलत नहीं हो, ठीक। आप क्या करें कि आप पॉलिटी के क्वेश्चंस देखें, प्रियम्बल से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। यहाँ तक कि यूपीएससी का जो पैटर्न है वहाँ पर भी जो कि अनप्रेडिक्टेबल होते हैं चीज़ें, वहाँ पे वहाँ पर भी प्रियम्बल से क्वेश्चन आते हैं। तो हम लोग क्या देखेंगे आज, प्रियम्बल पे देखेंगे, ठीक है। तो प्रियम्बल के बारे में पहली बात तो यह है कि प्रियम्बल है क्या, ठीक। तो प्रियम्बल है क्या, तो प्रियम्बल जैसे कि आपकी बुक होती है कोई भी, हम्म, जैसे कि ठीक है, जैसे कि क्या है कि आपकी बुक है, ठीक। तो बुक के अंदर आपके बहुत सारा कंटेंट लिखा हुआ होता है, ठीक है। लेकिन कोई ऐसा तरीका बताइए कि आप बुक को समझ जाएं, पूरी बुक आपको ना पढ़नी पड़े और ओवरऑल आपको ये पता चल जाए कि बुक के अंदर आखिर है क्या। तो आप उसके लिए करते क्या हैं कि बुक का जो फर्स्ट पेज होता है जहां पे आपका इंट्रोडक्शन लिखा रहता है, ठीक है, इंट्रोडक्शन वाला अगर जो आप पेज पढ़ लें तो उससे आपको ये पता चल जाता है कि बुक के अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं, किन किन बारे में बात की जाएगी। ऐसे ही हमारी जो प्रियम्बल या उद्देशिका है कि समझ लो कि संविधान जो है, संविधान अगर जो आपको पूरा, वैसे तो पूरा पढ़ना पड़ेगा समझने के लिए, लेकिन ओवरऑल अगर जो मोटी मोटी चीज़ें अगर जो संविधान या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जाननी है या किसी दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन, यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन, किसी के भी बारे में अगर जो जानना है तो उस कॉन्स्टिट्यूशन की प्रियम्बल को आपको पढ़ना पड़ेगा। आप थोड़ा सा दस मिनट उसको पढ़ें और ओवरऑल मोटी मोटी थिंकिंग बन जाएगी कि उनके कॉन्स्टिट्यूशन या उनके संविधान में क्या क्या दिया गया है, क्या क्या समझाया गया है। तो फिर हमारे यहाँ की जो प्रियम्बल है, ये भी क्या करती है, यही बताती है कि हमारे संविधान में किन किन चीज़ों पर फोकस किया गया है किन किन चीज़ों पर ध्यान दिया गया है। तो अगर जो इसकी डिफिनीशन ही बनानी हो तो तो हम क्या करेंगे कि संविधान के दर्शन को, ठीक है, संविधान के दर्शन या संविधान की फिलॉसफी को सार रूप में या समरी रूप में प्रस्तुत करने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, प्रियम्बल या उद्देशिका का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक। अब क्या है कि जी अगर जो क्वेश्चन आ जाए, जैसे कि एक बार ये वनडे एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा गया कि बताओ प्रियम्बल जो है, उद्देशिका जो है, इसका क्या है, सबसे पहली बार किस देश के संविधान या किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन में इसका यूज़ किया गया? तो इसका आंसर बिल्कुल ईजी है, किस देश के? तो USA, United States of America. अब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका जो है, इनके प्रेसिडेंट अभी कौन है? तो जो बाइडन, ठीक। न्यूज़ें आपको आती होंगी, मोदी जाते रहते हैं, तो वही वाला USA, United States of America, ठीक है। तो सबसे पहली बात, यूएसए का जो कॉन्स्टिट्यूशन था, यहाँ पर सबसे पहली बार प्रियम्बल उनके संविधान में शामिल की गई, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या देखते हैं, हमारे यहाँ पर ये प्रियम्बल कैसे आई? तो हमारे यहाँ पर ये प्रियम्बल कैसे आई, चलिए ठीक है, हमारे यहाँ पर ये कैसे आई प्रियम्बल? तो हमारी, हमारे संविधान को बनाने के लिए एक बनी थी संविधान सभा, ठीक है, ठीक, संविधान सभा बनी थी, या जिसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक, या संविधान सभा। संविधान सभा ने क्या बनाया, संविधान बनाया। तो सीधी सी बात, संविधान बनाया, संविधान में प्रियम्बल है, तो प्रियम्बल को भी उन्हीं लोगों ने अडॉप्ट किया होगा, उन्हीं लोगों ने शामिल किया होगा। अगर जो हम इसकी बात करें तो संविधान जब हमारा बन रहा था, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था, तो अब डिबेट इस पे थी कि जैसे आप कोई बुक लिखो या कोई चीज़ लिखो तो आपको सबसे पहली बात फ्रेम करनी पड़ती है कि वो जो बुक है उनमें क्या-क्या होगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि हमारा जो, जो जितने भी आंदोलन हुए थे हिस्ट्री में, लोगों के व्यूज़ थे, जनता के व्यूज़ थे, तो उन सबको ओवरऑल शामिल करते हुए इंडिया के जो पहले प्रधानमंत्री बने थे, कौन बना था? तो जवाहरलाल नेहरू बने थे। तो जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया, संविधान सभा, संविधान सभा क्या, संविधान सभा का मतलब संविधान बनाने के लिए जो बहुत सारे लोगों की कमेटी बैठी उसको बोलते हैं संविधान सभा। तो उस संविधान सभा के एक मेंबर या एक सदस्य कौन था? जवाहरलाल नेहरू भी थे। तो जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया कि अब, अब, अब आप लोग क्या कर रहे हैं, संविधान जो है एक बुक ही तो है, अब वो लिखने जा रहे हैं, तो अब लिखने जा रहे हैं तो उसमें क्या-क्या शामिल हो, एक इंफ्रास्ट्रक्चर, एक बेसिक चीज दे देना कि आपका संविधान किन किन बातों पर गौर रखे लिखा जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने 13 दिसंबर 1946, ठीक है, 13 दिसंबर 1946 को एक ड्राफ्ट लाए। अब ड्राफ्ट बहुत बड़ा भारी भरकम सा वर्ड लग रहा होगा। ड्राफ्ट का मतलब है एक सिंपल सा पेज, उसमें कुछ चीज़ें लिखी हुई थी, ठीक है, वो उन्हीं चीज़ों को वहाँ पे संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू ने पढ़ा, सबने हाँ हाँ करके पारित कर दिया, वो पास हो गया। वो जो ड्राफ्ट था, वो जो पेज था, उसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन या उद्देश्य प्रस्ताव, उसका नाम है उद्देश्य प्रस्ताव। ये जो उद्देश्य प्रस्ताव था, ये आगे चलकर यही बन गया भारत के संविधान की उद्देशिका या प्रियम्बल, ठीक। तो इसका मतलब पहले ये क्या था, उद्देश्य प्रस्ताव था। उद्देश्य प्रस्ताव में यही सारी चीजें लिखी हुई थी, ठीक, एज it is नहीं लिखी हुई थी, बिल्कुल यही नहीं लिखी हुई थी। उद्देश्य प्रस्ताव में कुछ चीजें लिखी हुई थी, बाद में क्या किया गया कि उन चीजों में थोड़ा बहुत फेरबदल करके उसको हमारे संविधान की प्रस्तावना या प्रियम्बल बना दिया गया, ठीक। तो अब अगर जो हम क्वेश्चन पूछें कि ये जो आ, मतलब ऑब्जेक्ट, अगर जो क्वेश्चन कोई तुम आपसे पूछे कि ये जो प्रियम्बल है ये पहले क्या था, तो पहले ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ही था। किसने पेश किया? जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया। कब पेश किया? तो थर्टीन दिसंबर 1946, 1946 को पेश किया। कहाँ पेश किया? संविधान सभा के सामने पेश किया, ठीक है। अब उसके बाद है इस ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन को पास कब किया गया? जैसे मैंने बोला ना कि ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो है, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन या उद्देश्य प्रस्ताव, उन्होंने संविधान सभा की जो कमेटी थी, बहुत सारे लोग बैठे थे, वहाँ पर रखा और इसको पास कब किया गया? तो पास किया गया 22 जनवरी 1947। ये डेट याद रखो, 22 जनवरी 1947, 22 जनवरी 1947 को इसको पास कर दिया गया और यही हमारी क्या बन गई, प्रस्तावना बन गई या प्रियम्बल बन गई। तो मोटी मोटी बातें हम लोगों ने थोड़ी बहुत देख ली हैं कि आखिर भाई प्रियम्बल है क्या, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। हम्म, कहाँ से चल गया? ठीक है, तो अब हम लोग क्या देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं ये जो प्रियम्बल है, ठीक है, ठीक, प्रियम्बल या इसको हम लोग क्या बोलते हैं, उद्देशिका बोलते हैं, ठीक है। तो प्रियम्बल की पहली बात तो है, अगर जो पहला क्वेश्चन आएगा कि इसकी उपयोगिता क्या है, ये जो भाई प्रियम्बल है इसका कुछ ना कुछ तो मीन्स होगा, तो वो क्या है, इसकी उपयोगिता क्या है। दूसरा ये क्वेश्चन बहुत आता है, ये यूपीएससी के मेंस एग्जाम में ये क्वेश्चन आया, क्या आया कि बताओ भाई प्रियम्बल जो है ये संविधान का अंग है कि नहीं। जो संविधान जो है ना, संविधान का अंग है कि नहीं? अंग या भाग मतलब अंग या मतलब समझ लो कि पार्ट, संविधान का पार्ट है भी या नहीं, ये दूसरा क्वेश्चन। तीसरा ये क्वेश्चन है, ये जो प्रियम्बल है, ठीक है, प्रियम्बल में अब ये देखो भा, भारी भरकम सा एक वर्ड मैं लिखने जा रहा हूं, मतलब है भारी भरकम नहीं, अभी ये भारी भरकम आपको लगेगा, बस थोड़ी देर में भी इजी हो जाएगा। आर्टिकल 368 के तहत इसमें अमेंडमेंट, अमेंडमेंट या संशोधन किया जा सकता है या नहीं, ठीक, इसमें संशोधन हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हमारी जो एग्जीक्यूटिव है, एग्जीक्यूटिव का मतलब हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, कार्यपालिका। हमारी जो कार्यपालिका है या लेजिस्लेचर, हिंदी में क्या बोलते हैं, विधायिका। ये लोग जो हैं, अगर जो ये कोई काम करते हैं, ठीक है, और वो काम जो है ऐसा कुछ काम करें कि प्रियम्बल में कुछ दूसरी चीजें लिखी हैं लेकिन ये उसके अपोजिट काम कर रहे हैं, तो कोई व्यक्ति क्या इनकी पॉलिसीज को चैलेंज कर सकता है या नहीं चैलेंज कर सकता है? कहने का मतलब अगर जो कार्यपालिका या विधायिका, अब ये कार्यपालिका क्या होती है, विधायिका क्या होती है, ये समझने के लिए नेक्स्ट लेक्चर आएगा कि कार्यपालिका क्या है, विधायिका क्या है। कहने का ये मतलब है, समझ लो अभी मोटे तौर पे कि मोदी जो हैं, मोदी की जो गवर्नमेंट है उसको कार्यपालिका कहते हैं, ठीक। तो अभी विधायिका को भूल जाओ, कार्यपालिका जो है, ठीक है, तो कार्यपालिका जो है अगर जो ये कुछ ऐसा काम करने लगे कि जो प्रियम्बल है, प्रियम्बल में जो चीजें लिखी हैं उससे उनका काम टकरा जाए जाके कि ये कुछ और बोल रहे हैं, प्रियम्बल कुछ और बोल रही है, ठीक, तो क्या कोई व्यक्ति कोर्ट जा सकता है और कोर्ट से ये गुहार लगा सकता है कि देखिए कि मोदी जी की जो गवर्नमेंट है या हमारी जो सरकार है वो कुछ और कर रही है जबकि प्रियम्बल में कुछ और लिखा है, ठीक, तो इन पॉलिसीज को चैलेंज किया जा सकता है प्रियम्बल के आधार पे कि नहीं किया जा सकता? ये इतने क्वेश्चन है। अब देखिए आर्टिकल 368 मैंने क्या लिखा, तो पहली बात तो यह है कि हमारे संविधान में क्या किया गया है कि जैसे कि आप लोग क्या करते हो कि कॉपी में कोई आ, मतलब चीजें लिखते हो तो हेडिंग्स डाल के लिखते हो, या बुक्स में क्या होती हैं, हेडिंग्स होती हैं। ऐसे ही संविधान में भी क्या हुआ है कि हेडिंग्स लिखी गई हैं, तो उन हेडिंग्स को आप लोग क्या करते हो, पॉइंट नंबर एक, point number two, point number तीन, पॉइंट नंबर फोर। लेकिन संविधान में क्या किया गया है कि इनको पॉइंट नंबर एक नहीं, इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं आर्टिकल, ठीक, आर्टिकल या हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, अनुच्छेद।
ठीक? तो संविधान की जो हेडिंग्स हैं, उनको आर्टिकल बोलते हैं या हिंदी में अनुच्छेद बोलते हैं। तो आर्टिकल नंबर वन का मतलब संविधान की हेडिंग नंबर एक, आर्टिकल नंबर दो का मतलब संविधान की हेडिंग नंबर दो। तो ऐसे ही देखो मैंने क्या लिखा है, आर्टिकल नंबर 368 इसका मतलब संविधान की इजीली तौर पर समझाने के लिए मैं ये बोल रहा हूँ कि संविधान की हेडिंग नंबर 368 ठीक? अब संविधान की जो हेडिंग है 368 उसमें लिखा क्या है? उसमें यह लिखा है कि संविधान के अंदर जितनी भी चीज़ें लिखी हैं, उसमें आप संशोधन कैसे कर सकते हैं? संशोधन का मतलब अगर जो आपको कुछ जोड़ना हो संविधान के अंदर या हटाना हो संविधान के अंदर तो वो कैसे किया जा सकता है, उसकी प्रोसेस बताई गई है किसमें? संविधान की हेडिंग नंबर 368 में। या उसको हम अब हेडिंग नहीं बोलेंगे, अब हम लोग बोलेंगे आर्टिकल नंबर 368 में। ठीक? तो ये भी क्वेश्चन आता है कि बताइए कि संविधान का जो, संविधान में जो संशोधन किया जाता है, उसका ज़िक्र संविधान के किस आर्टिकल में है? तो सिंपल सा आंसर अब आप लोग देंगे क्या? आर्टिकल नंबर 368 तीन सौ अड़सठ। ठीक है? अब क्या है? तो आर्टिकल नंबर 368 में 8 के तहत अमेंडमेंट या संशोधन हो सकता है। तो लोगों का लोगों का कोर्ट से ये पूछ रहे थे लोग जाके कि आप बताओ कि ये जो प्रियम्बल है ना, उद्देशिका है, इसमें कुछ जोड़ना हो या घटाना हो तो वो हम कर सकते हैं आर्टिकल 368 के तहत कि नहीं? मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आर्टिकल 368 में प्रोसेस या प्रक्रिया बताई गई है कि संविधान में कोई चीज़ जोड़ना हो या कोई चीज़ घटाना हो तो कैसे करेंगे, ठीक है? तो ये क्वेश्चन है। अब हम लोग ये देखते हैं कि संविधान अब पहला है क्या कि संविधान की उपयोगिता क्या है, यूटिलिटी क्या है। तो संविधान की जो यूटिलिटी है वो है क्या? तो यूटिलिटी उपयोगिता अब बहुत सारी है, किन किन बातों पे हम लोग गौर करेंगे? तो यूटिलिटी ऑफ़ प्रियम्बल, पहली बात क्या है, इसमें संविधान का स्रोत बताया गया है। संविधान का स्रोत मतलब संविधान को किसने लिखा है, ठीक, संविधान का स्रोत या संविधान में जो पावर आ रही है वो कहाँ से आ रही है। तो जो प्रियम्बल है, प्रियम्बल में आप पहली लाइन पढ़ें तो उसमें लिखा है we the people of India, हम भारत के लोग। तो हम भारत के लोग का मतलब कि संविधान जो है भारत की जनता के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सारे लोग संविधान सभा में जनता तो बैठी नहीं थी, तो जनता द्वारा कैसे बनाया गया है? इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आप लोग जनता हो, सब लोग हैं हम लोग, ठीक। तो अब हम लोगों ने क्या किया कि कुछ लोगों को चुना और उन लोगों को भेज दिया यहाँ पर, कहाँ पर? संविधान सभा में। तो इनडायरेक्ट या अप्रत्यक्ष रूप से संविधान बना तो ये लोग रहे हैं संविधान सभा के मेंबर, जिन लोगों को चुन के भेजा गया है, लेकिन इनडायरेक्ट रूप से किन कौन लोग बना रहे हैं? हम ही, क्योंकि हमने इनको पावर दी कि जाओ आप मेरे बेसिस पे यहाँ पर बनाओ जाके, ठीक।
अब यहाँ पे अगर जो थोड़ा सा और समझना हो तो यहाँ पर क्या है कि हमने क्या, अब देखो यहाँ पर मैं बहुत ही डायरेक्ट आपको बता गया कि जिससे आपको समझ में आए। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि क्या डायरेक्ट हम लोगों ने चुना था संविधान सभा को? तो इसका आंसर है नहीं। जैसे हम लोग एमपी या एमएलए को डायरेक्ट चुनते हैं और वो लोग एमपी बन जाते हैं या एमएलए बन जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। ऐसा क्यों नहीं हुआ था? हम लोगों ने क्या, पहली बात तो उस टाइम पर जो वोटिंग राइट था वो सबके पास नहीं था। अभी तो 18 साल के ऊपर हो सारे लोग वोट डालो, ठीक है, तो 18 अठारह साल से ऊपर हो सारे लोग वोट डाल दो, ठीक है। लेकिन उस टाइम पर ऐसा नहीं था। उस टाइम पर क्या था कि कुछ ही लोगों के पास वोटिंग राइट था। उन लोगों ने क्या किया था, अभी जिनको एमएलए आप लोग बोलते हो, स्टेट लेवल पर लोगों को चुना हुआ था, ठीक है। वो जो स्टेट लेवल पर लोगों को चुना हुआ था, वहाँ उन लोगों ने दूसरे लोगों को चुना हुआ था संविधान सभा के मेंबर्स को। तो ये इतनी लंबी प्रोसेस चली थी संविधान सभा, मतलब हमने क्या किया, स्टेट लेवल पर लोगों को चुना, उन लोगों ने संविधान सभा के मेंबर्स को चुना और उन्होंने संविधान ये बनाया था, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसमें बहुत सारे पॉइंट हैं, अभी मैं इतना ये बड़ा लेक्चर हो रहा है तो अभी इतना मैं तो समझा नहीं सकता हूँ, बट आप लोग खाली बस एक बार मैं बोले दे रहा हूँ कि क्या क्या है कि संविधान का हमको प्रियम्बल से क्या पता चलता है, संविधान का स्रोत क्या है, ठीक। उसके बाद हमको क्या पता चलता है कि संविधान का स्रोत क्या है, राज्य व्यवस्था की प्रकृति क्या है, मतलब नेचर क्या है, हाँ, ये जो हमारी जो पॉलिटिक्स है या हमारी जो कंट्री है उसका नेचर क्या है। नेचर का मतलब जैसे कि पहले लाइनें जो लिखी है ना कि डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है, सेकुलर है, मतलब समाजवादी है, लोकतंत्र, गणराज्य, ये सब जो बता रहा है ना कि ये हमारे राज्य की प्रकृति बता रहा है। प्रकृति का अब ये अब बहुत बड़ा हो जाएगा ये टॉपिक कि लोकतंत्र क्या है, गणराज्य क्या है, तो ये पूरा सा हम किसी और दिन पढ़ेंगे। और मतलब ये जो है बहुत ही शॉर्ट वे में हम लोग ये चीज़ें शुरू कर रहे थे, ठीक। अब आगे का लेक्चर जो है अभी पाँच मिनट में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, आगे पढ़ाएंगे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।